हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग ठीक होंगे। तो मेरा नाम है दीपक और मैं स्वागत करता हूँ आपका आपके प्यार channel DeepakBiologyclassesandjobsteller में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे और जानेंगे कि इंपॉर्टेंट ट्रिक जिसके थ्रू आप जो है ACIDIC AMINO ACIDS को जो है वो आप याद या मेमोराइज कर सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक आप मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ जो बेल आइकन उसे प्रेस कर लीजिए ऑल पे, ताकि आप मेरे किसी वीडियो को मिस ना कर सकें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या जान लेते हैं कि अमीनो एसिड जो है वो किस कितने कितने टाइप्स के हैं। सबसे पहले हम वो देख लेते हैं। तो देखिए आपको उसके लिए करना क्या है, आपको बस एक वर्ड याद रखना है, एन ए बी पी ए, ठीक है। तो आपको बस ये वर्ड याद रखना है। तो इसके बेस पे आप देख सकते हैं कि अमीनो एसिड जो कितने टाइप के होते हैं, उनका क्लासिफिकेशन क्या है। तो एन यहाँ पे बिलोंग करता है आपको non polar amino acids, non polar. A आपका ACIDIC AMINO ACID, ACIDIC AMINO ACIDS. B आपका है BASIC AMINO ACID, BASIC AMINO ACID. P आपका है पोलर अमीनो एसिड और ए आपका जो है एरोमेटिक अमीनो एसिड, जिसका मैंने ऑलरेडी जो वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ, एरोमेटिक अमाइनो एसिड, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपको देखने को मिलेगा N belongs to non polar amino acid, A ACIDIC AMINO ACID, B BASIC AMINO ACID, A P आपका पोलर अमीनो एसिड और ए आपका एरोमेटिक अमीनो एसिड। तो यहाँ पे आज हम फोकस करेंगे एरोमेटिक अमीनो ACIDIC AMINO ACIDS के पे। तो ACIDIC AMINO ACID क्या क्या होता है आपको पता है। एक तो आपका होता है एस्पार्टिक एसिड, एस्पार्टिक एसिड, और दूसरा जो आपका होता है वो है ग्लूटामिक एसिड, ग्लूटामिक एसिड, ठीक है। तो इसको याद करने के लिए आपको बस जो है एक मैं आपको दो वर्ड्स का बताऊंगा। अगर आपने वो दो वर्ड्स को याद रखा है तो आप जो है आपका कंफ्यूजन दूर हो जाएगा कि आपका जो है कितने ACIDIC AMINO ACID प्रेजेंट होते हैं और वो क्या क्या हैं, ठीक है। तो वो जानने के लिए मैं आपको लिख देता हूँ। तो देखिए आपका जो है दो टाइप्स के जो है आपको एरो लाइक ACIDIC AMINO ACID होते हैं, एक एस्पार्टिक एसिड, ग्लूटामिक एसिड। तो इसको आपको याद रखने के लिए बस आपको एक सिंपल से दो वर्ड याद रखना है। एक आपका हो गया एन, एन और दूसरा वर्ड आपका गोट। बस सिंपल से आपको दो वर्ड याद रखने हैं। अगर आपने दो वर्ड को जो रिमाइंड कर लिया है तो आपको यहाँ पे कभी भी कोई डाउट नहीं होगा कि ACIDIC ACID कितने टाइप्स के होते हैं, ACIDIC AMINO ACID जो हैं वो आपके कितने टाइप्स के होते हैं और वो क्या-क्या होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ACIDIC AMINO ACID है यहाँ पे एन, तो यहाँ पे ए जो आपका वो डिनोट कर रहा है, ये आपका क्या डिनोट कर रहा है, एस्पार्टिक एसिड, एस्पार्टिक एसिड। और यहाँ पे जो जी है वो आपका क्या डिनोट कर रहा है, ग्लूटामिक एसिड, ग्लूटामिक एसिड, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या है, जो भी डाउट था, अगर आपसे कोई पूछ ले कि ACIDIC AMINO ACID कितने होते हैं, तो आप डायरेक्टली जो है इन दो लेटर को आपने याद रखा है एंड गोट, तो आपके जो है, जो भी आपका डाउट रहेगा कि ACIDIC AMINO ACID कितने होते हैं, तो वो आपका यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पे देखिए दो ही ACIDIC AMINO ACID होते हैं कि एस्पार्टिक एसिड, ग्लूटामिक एसिड, इसलिए यहाँ पे मैंने सिर्फ आपको दो वर्ड देखने को मिलेगा। तो ये जो पहला वर्ड है ये फर्स्ट अमीनो एसिड है, ये जो दूसरा वर्ड है ये आपका सेकेंड अमीनो एसिड। तो इससे आपका यहाँ पे जो डाउट है वो क्लियर हो जाएगा कि एस्पार्ट जो acid, ACIDIC ACIDS AMINO ACIDS होते हैं वो सिर्फ टू होते हैं, एक आपका एस्पार्टिक एसिड हो गया और दूसरा आपका ग्लूटामिक एसिड, ठीक है। तो इन ACIDIC ACID में आपको साइड चेन में जो है आपको यहाँ पे सी ओ ओ ग्रुप देखने को मिलेगा, ठीक है। जितने भी ACIDIC ACID है, चाहे यहाँ पे देखिए दो हम की बात की है कि दो ACIDIC AMINO ACID होते हैं, तो दोनों की साइड चेन में जो है आपको सी ओ ओ ग्रुप देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसका मतलब जहां पर भी आपको सी ओ ओ ग्रुप देखने को मिले तो वो जो है आपका लाइक ACIDIC AMINO ACIDS है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सिर्फ दो ही ACIDIC AMINO ACID है, पहला आपका जो हो गया वो आपका एस्पार्टिक एसिड हो गया, दूसरा आपका ग्लूटामिक एसिड। तो अगर आप इस ट्रिक से जो है आप याद करेंगे अमीनो एसिड्स को, तो आप जो है कभी भी आपका जो डाउट आएगा कि ACIDIC AMINO ACID कितने होते हैं, बहुत ले लोग कंफ्यूज जाते हैं कि मे बी अर्जिनिन और लाइसिन वो भी जो है ACIDIC AMINO ACID होता है, लेकिन अगर आपने इस ट्रिक से जो है आपने ACIDIC AMINO ACIDS को याद किया या किया तो आप जो है कभी भी इसको भूलेंगे नहीं, ठीक है। तो आपका जो डाउट रहेगा कि ACIDIC AMINO ACID का, तो वो आपको हमेशा याद रहेगा कि सिर्फ दो ही टाइप के जो है अमीनो, दो ही अमीनो एसिड हैं जो ACIDIC AMINO ACID है, कौन कौन से, एस्पार्टिक एसिड और ग्लूटामिक एसिड। तो इससे आपका जो डाउट है वो क्लियर हो जाएगा। और कोई भी अगर क्वेश्चन आपको ऑब्जेक्टिव लाइक एमसीक्यू टाइप आता है कि पूछ, अगर वो पूछते हैं कि ACIDIC AMINO ACIDS कितने होते हैं या आपको ऑप्शन दिया रखा होगा, तो आप जो है यहाँ पे बता सकते हैं कि ACIDIC AMINO ACID जो है कितने लाइक टू होते हैं। अगर मान लीजिए आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आते हैं तो मल्टीपल में क्या है, एक से ज़्यादा भी क्वेश्चन भी जो है वो लाइक सही हो सकते हैं, तो मे भी आपको वहाँ पे एस्पार्टिक एसिड ग्लूटामिक एसिड भी दोनों दे रखे होते हैं, तो आपको उसमें बता सकते हैं। अगर आपको ये ट्रिक से आप याद करेंगे तो आप मेमोराइज करके तुरंत आप डायरेक्टली जो है वहाँ पे टिक कर सकते हैं कि एस्पार्टिक एसिड ग्लूटामिक एसिड सिर्फ दो टाइप्स, दो अमीनो एसिड हैं जो ACIDIC AMINO ACID से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। Till then take care, bye bye.